नमस्कार दोस्तों, राजभर एक्सप्रेस में आप लोग का तहे दिल से स्वागत है। 19 तारीख की एक घटना है, राजभर समाज के एक व्यक्ति की हत्या हो जाती है और पुलिस को बताया जाता है कि ये एक्सीडेंट है। फिर दो दिन के बाद पता चलता है कि उस व्यक्ति की हत्या हो चुकी है। और ये घटना है ग्राम सभा दरना फुलिया थाना खुटहन जिला जौनपुर का यह मैटर है। ग्राम सभा दरना फुलिया थाना खुटहन जौनपुर, उसी गांव से लगा एक गांव और है सिटुआ पारा, वहां पे ramsurat rajbhar जो दरना के निवासी हैं, शाम के समय बाज़ार जाते हैं। उनके साथ फूलचंद राजभर जी जो रास्ते में मिलते हैं, जब शाम को वापस लौटते हैं तो बीच में कुछ लोग घात लगाए बैठे रहते हैं और यहाँ तक हाथापाई भी होती है। हाथापाई होने के बाद उनकी बाइक और दोनों जन को मार के पास में ही एक तालाब रहता है, उनमें फेंक दिया जाता है। उसमें से फूलचंद राजभर जो बच जाते हैं, उन्हें खरोच तक नहीं आती है और गांव घर पे जाके बताते हैं कि ऐसी ऐसी घटना हो चुकी है। पुलिस को कुछ और बताया जाता है कि एक्सीडेंट है और उस हिसाब से पुलिस तफ्तीश करती है, लेकिन कहीं ना कहीं पुलिस को भी शंका होती है कहीं ना कहीं ये हत्या है। स्वर्गीय रामसूरत की पत्नी सुनीता राजभर एक आवेदन करती हैं, ये हत्या हुई है। कुछ दिन के पश्चात फूलचंद राजभर गवाही देते हैं कि इन्हें मार के मारा गया है। जैसे ही वो भी आवेदन देते हैं तो उन्हें जान से मारने की धमकी दी जाती है और जिनका नाम लिया जाता है लक्ष्मी यादव और संजय उर्फ पप्पू, जिनका नाम लिया जा रहा है कि ये हमें धमकी दे रहे हैं, हमें हमें भी जान से मारने की धमकी दे रहे हैं। हमारे साथ प्रवीण राजभर हैं जो ramsurat rajbhar जी के चाचा लगते थे रामसूरत इनके। तो जानना चाहेंगे कैसे ये घटना कैसे घटी। इस समय हम मुंबई में हैं और ये मुंबई में है, कुछ दिन पहले ही गांव से आए, यहाँ मुंबई आए हैं। आपका परिचय और बताइए घटना कैसे घटी।
मेरा नाम है प्रवीण कुमार राजभर, ग्राम दरना, जिला जौनपुर है, थाना खुटहन, गांव दरना फुलिया पे। बाइक से मतलब घर से चाचा निकले, अकेले निकले थे। फिर रास्ते में फूलचंद राजभर जो गांव के अंकल है वो भी साथ साथ में आ गए। बोलते मुझे रास्ते में जाना है। रास्ते में जाने के टाइम वो बीच में कोई पांच व्यक्ति खड़े थे।
तो उसी में हाथापाई होने के चक्कर में उनको मारने के उन उनसे उनका लफड़ा था तो बीच में ये भी आ गए, राम सूरज जी आ गए।
राम सूरत जी।
तो उसी बीच में दौरान में उनको मारने के बाद इनको भी मारा गया। मारने के बाद इनकी बाइक और उनकी बॉडी को तालाब में फेंक देते हैं। तो तालाब में फेंकने के बाद वो दूसरा व्यक्ति फूलचंद राजभर है, वो बाहर निकला कैसे भी तैर वैर के। फिर उसके बाद उसने आधे घंटे बाद बताया, रिपोर्ट किया गांव में, ऐसे ऐसा हमारे साथ में हुआ है, लेकिन ये चीज़ नहीं बोला उसने, हम हमारा मतलब हम लोग का लफड़ा हुआ। उसने बोला बस तालाब में हम लोग की गाड़ी घुस गई। फिर दो दिन बाद बोलता है ऐसा ऐसा हमारे साथ में हुआ, पांच लोग मिल के हम लोग को मारने के लिए बोले। तो अभी हमको फिर उनसे अभी कुछ रिपोर्ट का भी नहीं वो हो रहा है पुलिस।
पोस्टमार्टम हुआ है।
पोस्टमार्टम भी हुआ, अभी उसका भी रिपोर्ट भी मिला नहीं है। और रिपोर्ट मिलेगा तो ही कुछ कार्रवाई के लिए आगे किया जाएगा।
अच्छा, जानना चाहेंगे कि फूलचंद राजभर जी ने जैसे ही बोला कि हमारा लफड़ा हुआ है, अच्छा ये बातें क्यों बताई उन्होंने कि दो दिन के बाद क्यों बताया कि हमारा झगड़ा हुआ था?
उनका कुछ पर्सनली झगड़ा हुआ था हमारे गांव के ही एक लेडी से, उनसे उनका कुछ एक हफ्ते पहले झगड़ा होने से पहले एक हफ्ते पहले उनका कुछ हुआ था छोटा सा झगड़ा। तो उस लेडीज़ ने उनको ये बोला था, मैं आपको देख लूँगी, आपको मरवा दूँगी, ऐसा उस लेडीज़ ने बोला।
अच्छा।
और जहाँ पे मार हुई थी शाम को साढ़े सात बजे करीब, वहाँ पे भी ये वो व्यक्ति लोग यही बोल रहे थे, अब बताओ तुम लोग लेडीज़ को मारोगे क्या? वो हर वक्त यही बोला।
अच्छा।
हाँ, मारने के टाइम।
अच्छा, जो मारने वाले थे क्या नाम था उन लोगों का? जान पहचान वाले थे कि
जान पहचान तो गांव के ही थे। एक तो गांव के प्रधान, सेठुआ के प्रधान है, उनके भतीजे लगते हैं, उनका नाम नहीं मालूम है।
क्या नाम है?
तो प्रधान का नाम है मोटा के पप्पू, उनको बोलते हैं गांव के सभी। हाँ, पप्पू यादव हैं।
अच्छा, उसमें आवेदन में भी लिखा है संजय उर्फ पप्पू यादव और एक लक्ष्मी यादव जी का भी नाम है।
हाँ, संजय और पप्पू यादव उनका। लक्ष्मी यादव बोले तो वो तो मतलब मेन विटनेस है, जो मतलब उस उसने मारा, किस वजह से मारा, क्या है, वो पूरा उनको पूरा डिटेल पता है।
अच्छा,
उसने ही मतलब सबको बोल के लफड़ा किया।
तो यहाँ पे पुलिस आप लोग को कितना सहयोग कर रही है?
पुलिस का सहयोग तो फिफ्टी परसेंट है, फिफ्टी परसेंट मतलब सपोर्ट कर रहे हैं, वो फिफ्टी परसेंट नहीं है। जब भी किसी चीज़ को हम लोग कॉल करके किसी मंत्री या किसी से सहायता करना चाह रहे तब जाके पुलिस कुछ ऑब्जेक्शन उठा रही है, कुछ काम कर रही है। वैसा कुछ पुलिस प्रोटेक्शन तो कुछ है ही नहीं, मिल नहीं रहा।
तो अभी जिन्हों जिनका नाम जैसे लक्ष्मी यादव हो गए, पप्पू इन इन्हें गिरफ्तार किया गया है कि नहीं अभी तक?
नहीं, इन दोनों जन को अभी गिरफ्तार नहीं किया गया है।
और धमकी धमकी फूलचंद को धमकी क्यों दे रहे लोग?
फूलचंद को मतलब वही विटनेस का मतलब बोलते तुम्हें मैं उ, उनका नाम मत लीजिए, जो भी है तुम भूल जाओ, नहीं तो आपको कहीं मरवा दिया जाएगा, पिटवा दिया जाएगा, ऐसा वो लोग उनको ब्लैकमेल कर रहे हैं, धमकी दे रहे हैं। उन्होंने भी एक एनसी डाला है उनके नाम पे, अगर उनको कुछ होता है तो इस हाँ, इसके लिए जिम्मेदार वो मतलब वो भी एक नोटिस डाल के आए हैं चौकी में।
जिम्मेदार हो। तो आप लोग अब पुलिस से क्या सहायता चाहते हैं?
हमें बस इंसाफ चाहिए बस। जो मतलब किस वजह से मैं उनका हुआ और किस वजह से उनको मतलब ऐसा किया गया बाद में, क्योंकि हम लोग भी गांव जाते हैं दस दिन के लिए घूमने जाते, कोई छोटा फैमिली का मतलब मैटर हुआ तो हमें भी कोई रास्ते में ऐसा बोल के हमें भी मरवा सकता है। बस हमें इंसाफ चाहिए, मतलब ऐसा ऑब्जेक्शन कोई दूसरा ना उठा सके।
मतलब पहले से रामसूरत की किसी से दुश्मनी नहीं थी, दुश्मनी फूलचंद की थी और उन्हें
नहीं, फंसाया गया है उनको बीच में, मतलब घसीटा गया है उनको भी।
जानना चाहेंगे आपके गांव के लोग, इतनी बड़ी हत्या हो चुकी हो गई, तो क्या आपके गांव के उस पीड़ित आपके चाचा के घर पे कुछ मदद कर रहे हैं कि हमें ये एक्शन लेना चाहिए कि नहीं? गांव गांव से कितना सपोर्ट मिल रहा है इस न्याय के लिए?
गांव से तो मतलब फुल सपोर्ट मिल रहा है। गांव के मतलब व्यक्ति बोल रहे हैं नहीं कार्रवाई आप लोग आगे बढ़ाइए, नहीं तो ऐसा आगे चल के किसी और को साथ में हो सकता है। अभी मतलब बोले तो एक बार आदमी जो मर्डर कर सकता है तो उसको दोबारा करने में कोई देरी नहीं है। अगर आप लोग ऑब्जेक्शन नहीं उठाएंगे तब तो कुछ हो नहीं सकता। आपको मतलब ऑब्जेक्शन लेना चाहिए।
दोस्तों, ये हर गांव में समस्या है, छोटी छोटी चीज़ों को लेके झगड़ा करना, यहाँ बात बढ़ा देते हैं कि किसी की जान लेने तक उतारू हो जाते हैं। आखिर क्या इससे समाज आगे बढ़ेगा? ramsurat rajbhar जिनका कोई कसूर नहीं, झगड़ा किसी और का, उन्हें बलि का बकरा बनाया गया, उन्हें जान से मार दिया गया। आखिर ये कब तक चलेगा? पुलिस अपनी कार्रवाई कर रही है, कहा जा रहा है कि फिफ्टी परसेंट काम करे, फिफ्टी परसेंट काम नहीं कर रही है। तो निवेदन करेंगे, सरकार से भी निवेदन करेंगे कि आप भी थोड़ा कानून सख्त करिए और जो गलत है उस पर न्याय होना चाहिए और किसी को बिना मतलब का फंसाया भी ना जाए, उचित कार्रवाई होनी चाहिए इस मामले में। राजभर समाज से अपील करेंगे कि समाज के नेताओं से अपील करेंगे कि जाके एक बार कम से कम ग्राम darana fuliya थाना खुटहन जिला जौनपुर में जाके देखें कि आखिर घटना कैसे हुई, क्या कसूर था। बिना कसूर के एक व्यक्ति की मौत के घाट उतार दिया जा रहा है, कहाँ तक सही है। तो आप लोग से निवेदन है, इस राजभर समाज से निवेदन है कि कम से कम एकता बना के रखें, आपस में भाईचारा बना के रखें, ताकि राजभर समाज में कोई आँच ना आए। अगर आती है तो मिलजुल के लड़ाई लड़े। चाहेंगे, सरकार से भी चाहेंगे कि इस ramsurat rajbhar जी की पत्नी को न्याय मिलना चाहिए और पुलिस से भी अपील करेंगे अपना कार्य करे और जो दोषी है उन पे कड़ी से कड़ी सजा, कड़ी से कड़ी सज़ा दिलवाएं और पीड़िता को न्याय दिलवाएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों तक या समाज तक ये मैसेज पहुंचे, क्योंकि अभी तक कोई गिरफ्तारी हुई नहीं है। तो गिरफ्तारी होनी चाहिए, जिन्होंने हत्या की उनकी गिरफ्तारी होनी बहुत ज़रूरी है। कानून का डर होना भी ज़रूरी, नहीं तो ऐसे कितनी हत्याएं होती रहेंगी, कानून का डर निकल जाएगा। पुलिस से निवेदन है जल्द से जल्द न्याय मिले पीड़िता को। मिलते किसी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।